डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं Class 12th के लिए केमिस्ट्री सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। जैसा कि पता है पिछले दिन हम लोगों का केमिस्ट्री का कुछ क्लास, एक क्लास नहीं हुआ था, कुछ टेक्निकल टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वीडियो शूट हुआ था, लेकिन अपलोडिंग करने में वो प्रॉब्लम फेस हो रहा था। तो इसी को लेकर ये पिछले क्लास के ही क्लासेस हैं और हम लोग देखेंगे कि पिछले क्लास में हम लोग क्या कर रहे थे। तो ट्वेल्थ के लिए केमिस्ट्री में हम लोग जो चैप्टर पढ़ रहे थे उसका नाम है हेलो एल्केन और हेलो बेंजीन। उसका नाम क्या है? हेलो एल्केन और हेलो बेंजीन। तो इसमें हम लोग बहुत सारा बात बात को पढ़े थे कि हेलो एल्केन में कैसे होता है एल्केन, एल्कीन, एल्काइन क्या होता है। और इसके पहले हम लोग ये भी पढ़े कि one degree, two degree, three degree carbon क्या होते हैं, कार्बन के कितने प्रकार होते हैं। लेकिन आज हम लोग डियर स्टूडेंट्स, हम लोग आज नामकरण के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। नामकरण का मतलब उसका IUPAC नाम, IUPAC नेम, इसको बोलते हैं IUPAC नेम या फिर IUPAC नाम, ठीक है। सबसे पहले तो समझना ये होगा कि IUPAC का फुल फॉर्म क्या होता है। तो जी हाँ, IUPAC का जो फुल फॉर्म होता है international, I for international, unit pure and applied chemistry, ठीक है। ये IUPAC का फुल फॉर्म है। आप इसको ज़रूर लिख लीजिएगा, हो सकता है कोई पूछ दे कि IUPAC का पूरा नाम क्या है, तो हम उसको बताने में सक्षम हो पाए। तो आई फोर हो गया इंटरनेशनल, you four हो गया यूनिट, पी फोर हो गया प्योर, और एंड जो है ना साइलेंट है, ये इसको हम लोग पूरे सेंटेंस को बोलने के लिए एंड का इस्तेमाल करते हैं। तो I U P S C, I for international, U for unit, P for pure, A for applied and C for chemistry. इस एंड को हम लोग बोलने के विचार से, बोलने के लिए हम लोग एंड का व्यवहार करते हैं, इसलिए पूरा हो गया इंडी international unit pure and applied chemistry, ठीक है। चलिए अब हम लोग ये लिखेंगे कि नामकरण जो होता है कितने तरह का होता है, ठीक है, नामकरण के कितने प्रकार होते हैं। तो फर्स्ट एरो देकर लिखेंगे, फर्स्ट एरो देकर लिखेंगे एल्केन से संबंधित IUPAC नाम। फर्स्ट एरो देकर क्या लिखेंगे? एल्केन से संबंधित IUPAC नाम। सेकेंड एरो देकर लिखेंगे एल्कीन से संबंधित IUPAC नाम। सेकेंड एरो में क्या लिखेंगे? अल्कीन से संबंधित IUPAC नाम।
फिर है तीसरा एल्काइन से संबंधित IUPAC नाम, यानी कि टोटल अगर कोई बात करेगा कि नामकरण या फिर IUPAC जो नाम होता है वो कितने तरीके से लिखा जा सकता है, हम किस किस का IUPAC नाम लिखेंगे इसमें, तो इसमें हम लोग सीखेंगे एल्केन से संबंधित, एल्कीन से संबंधित और एल्काइन से संबंधित। हालांकि इसके पहले हम लोग एल्केन, अल्कीन, अल्काइन के बारे में पढ़े हैं, जिसमें सिंगल बॉन्ड रहता है अल्केन, डबल बॉन्ड रहता है अल्कीन, ट्रिपल बॉन्ड रहता है अल्काइन, ठीक है। अब अल्केन से संबंधित IUPAC नाम, अल्कीन से संबंधित, अल्काइन से संबंधित, तो इस IUPAC नाम को हम लोग कैसे लिखेंगे, तो ये तीनों के बारे में हम लोग टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे, ठीक है, टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं एल्केन से संबंधित IUPAC नाम। प्यारे दोस्तों, साथियों, एल्केन से संबंधित IUPAC नाम का करने के लिए, उसको नाम को लिखने के लिए कुछ कंडीशन होते हैं, कुछ रूल नियम होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप इन चीज़ों को तुरंत बोला जाए तो तुरंत सीख पाएंगे, इनके लिए बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप अब हम लोग टॉपिक देंगे एल्केन से संबंधित IUPAC नाम, ठीक है। हम लोग बारी बारी से सीखेंगे, एल्केन का अलग सीखेंगे, एल्कीन का अलग सीखेंगे, एल्काइन का अलग सीखेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या सीखेंगे, एल्केन से संबंधित IUPAC नाम। चलिए अब सबसे इसमें भी कुछ रूल नियम है, तो सबसे पहले फर्स्ट एरो देकर लिखा जाए एल्केन से संबंधित IUPAC नाम में फर्स्ट एरो देकर लिखेंगे, सबसे पहले यहाँ लिखेंगे सबसे पहले पीसी, पीसी का मतलब ब्रैकेट में लिख दीजिएगा प्रिंसिपल चैन। सबसे पहले पीसी, पीसी मतलब प्रिंसिपल चैन चुनना होगा, चुनना होगा, ठीक है। ये फर्स्ट एरो देकर लिखें हम लोग, क्या लिखें, सबसे पहले पीसी चुनना होगा, ठीक है। अब हम ऐसा नहीं है कि आपको ये चीज़ समझाएंगे नहीं कि प्रिंसिपल चैन क्या होता है, ज़रा मेरा ये आशा है कि आप पहले जितने भी एरो हैं, जितने भी रूल नियम हैं, सबको आप लिख लीजिए, और लिख लेंगे तब हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे कि आखिर वो चीज़ें क्या होती है, ठीक है। तो पहला एरो में क्या लिखेंगे, लिखे हैं कि सबसे पहले पीसी, पीसी का मतलब प्रिंसिपल चैन चुनना होगा, ठीक है। सेकेंड एरो देकर लिखेंगे, सेकेंड एरो जिधर से, जिधर से सब्स्टिट्यूएंट, देखिए जिधर से सब्स्टिट्यूएंट, सब्स्टिट्यूएंट का spelling S U B T I T U E N T, ये आप इंग्लिश में ही लिखिए क्योंकि ये हमें समझने की ज़रूरत है। अगर आप हिंदी लिखना चाहते हैं तो हैलोजन युक्त लिख सकते हैं ब्रैकेट में। तो जिधर से, जिधर से सेकेंड ऑर्डर में लिखना है, जिधर से सब्स्टिट्यूएंट, सब्स्टिट्यूएंट को अंग्रेजी हिंदी में बोलते हैं हैलोजन युक्त, हैलोजन युक्त, जिधर से सब्स्टिट्यूएंट या हैलोजन युक्त नज़दीक पड़ेगा, नज़दीक पड़ेगा, उधर से, उधर से नंबरिंग करेंगे। नंबरिंग भी अंग्रेजी में ही लिखेंगे, N U M B R I N G, numbering करेंगे। इसमें पूरा सेकेंड एरो में क्या लिखें, जिधर से सब्स्टिट्यूएंट, सब्स्टिट्यूएंट का स्पेलिंग देख पा रहे हैं, सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ेगा उधर से नंबरिंग करेंगे। ठीक है, अब ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा होगा कि सर क्या है नंबरिंग, क्या है सब्स्टिट्यूएंट, क्या है पीसी जिसको प्रिंसिपल चैन लिखवाए हैं। तो भाई वेट करो थोड़ा सा, हम सब चीज़ के बारे में डीपली बताएंगे, क्योंकि आपको हम IUPAC नाम लिखने के लिए सिखा रहे हैं जो एल्केन से संबंधित होगा। तो पहले रूल नियम लिख लेंगे फिर उसको हम लोग समझेंगे। ठीक है, अब लिखा जाए next third arrow, third arrow लिखेंगे, यदि, यदि यहाँ यदि के बाद लिखेंगे सब्स्टिट्यूएंट, यदि सब्स्टिट्यूएंट फेल हो जाए, फेल आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, अंग्रेजी में भी लिख सकते हैं, जो इच्छा है। यदि सब्स्टिट्यूएंट फेल हो जाए, फेल हो जाए तो, तो अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट को बोलते हैं अंग्रेजी वर्णमाला। अल्फ़ाबेट का माने कुछ हुआ ए बी सी डी से लेकर कहाँ तक, जेड तक। तो शुरू से बताते हैं फिर से, यदि सब्स्टिट्यूएंट फेल हो जाए तो, तो अल्फ़ाबेट के आधार पर, अल्फ़ाबेट ब्रैकेट में अंग्रेजी वर्णमाला के आधार पर, के आधार पर नंबरिंग करना होगा, नंबरिंग करना होगा, पूर्ण विराम। फिर नेक्स्ट एरो में लिखिएगा। देखिए अब आपको सब चीज़ समझाएंगे कि सब्स्टिट्यूएंट फेल होगा तो अल्फ़ाबेट पर नंबरिंग करना होगा, कैसे कैसे क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में पहले लिख लीजिए। फिर नेक्स्ट एरो देकर लिखेंगे यदि, यदि सब्स्टिट्यूएंट के रूप में, सब्स्टिट्यूएंट यही वाला जो हम लोग पहले लिखे थे, यदि सब्स्टिट्यूएंट के रूप में, देखिए अब यदि सब्स्टिट्यूएंट के रूप में ले दिए, लिख लिए, उसके बाद कॉमा देना है, ठीक है। यदि सब्स्टिट्यूएंट के रूप में कॉमा, उसके नीचे लिखना है ये चीज़ कि अगर क्लोरीन रहेगा तो इसका नाम क्या लिखना है डियर स्टूडेंट्स, क्लोरो बोलना है, यानी सी एल रहेगा, सी एल रहेगा तो हम लोग क्लोरो बोलेंगे, ठीक है। उसी के नीचे ये सब, ये सब चीज़ें जो दिख रहा है आपको वो लिख लेंगे। क्या क्या लिखेंगे जरा हम पढ़ के सुनाते हैं। यदि सब्स्टिट्यूएंट के रूप में कॉमा देना है, उसके नीचे से लिखना है कि अगर सी एल रहेगा तो इसका नाम क्लोरो बोलेंगे, बी आर रहेगा इसका नाम ब्रोमो बोली-, बोलेंगे। यानी ये चीज़ें आपको याद रखना पड़ेगा कि अगर क्या रहेगा तो हम लोग क्या उसको बोलेंगे, ठीक है। अगर सी एल रहेगा तो उसको क्लोरो बोलना है, बी आर रहेगा उसको ब्रोमो बोलना है, एफ रहेगा उसका फ्लोरो बोलना है, ए टी रहेगा अनस्टेटाइनो बोलना है, देख पा रहे होंगे अनस्टेटाइनो बोलना है, आई रहेगा आयोडो बोलना है, सी एच थ्री रहेगा तो उसको मेथिल और मिथाइल बोलना है, सी टू एच फाइव रहेगा उसको एथिल या फिर इथाइल बोलना है, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे सबका नाम बहुत ज़रूरी है याद रखना। सी एल का क्या नाम रखना है, क्लोरो। कब? जब सब्स्टिट्यूएंट के रूप में रहेगा तब। और सब्स्टिट्यूएंट क्या होता है हम बताएंगे, लेकिन आपको इन चीज़ों को बहुत अच्छे से रिमेंबर कर लेना होगा, याद कर लेना होगा, ठीक है। कि सी एल रहेगा क्लोरो, बी आर रहेगा ब्रोमो, एफ रहेगा फ्लोरो, ए टी रहेगा अनस्टेटाइनो, आई रहेगा आयोडो, सी एच थ्री रहेगा मेथिल या फिर इसी को मिथाइल पढ़ते हैं, और सी टू एच फाइव रहेगा इसको एथिल और इथाइल पढ़ते हैं। ज़रा आप ध्यान दीजिए दोस्तों कि हम लोगों को उसके पहले जो ये माइनस माइनस का चिन्ह है, बहुत सारे लोग इसको बोलेंगे क्या कि सर माइनस सी एल है, इसका मतलब क्या है? तो आप जानते हैं ना, हम आप जानते हैं ना कि अगर मीथेन का फार्मूला क्या होता है, मीथेन का फार्मूला सी एच फोर होता है, होता है। अब ये सी एच फोर होता है जिसको बोलते हैं मीथेन, लेकिन इसका स्ट्रक्चर कैसा बनता है, तो एक कार्बन से चारों तरफ हाइड्रोजन जुड़ता है, जुड़ता है ना। तो इसी हाइड्रोजन को आप देखिए तो कैसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है। तो क्या इसको आप माइनस एच बोलेंगे? नहीं, ये इसका मतलब हुआ बंधन बना रहा है, ठीक है, यानी कि वो किसी ना किसी से जुड़ा हुआ है। आप देखिए, आप सिर्फ हाइड्रोजन लिखते हैं, इसका मतलब क्या, ये किसी से जुड़ा नहीं हुआ है, ये अकेला है। लेकिन अगर ये अगर लिखा जाए तो इसका मतलब आपको ये समझना चाहिए कि ये हाइड्रोजन ना किसी न किसी के साथ बंधन बना रहा है, किसी न किसी के साथ जुड़ रहा है, ठीक है। तो इसीलिए इसके आगे माइनस नहीं बोलेंगे, ये बंधन बनाया हुआ है, ठीक है।
ऐसा पता चल रहा है इसको देखकर कि क्लोरीन, ब्रोमीन, एफ्लोरीन ये किसी ना किसी यौगिक से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और जब जुड़ा हुआ है इसीलिए यहाँ पे बॉन्ड दिया गया है। तो आप इसको माइनस नहीं पढ़िएगा या फिर इसको माइनस नहीं बोलना है, ठीक है। इसका मतलब समझना है कि क्लोरीन, ब्रोमीन ये सब जो भी होते हैं C two H five, C H three, ये किसी ना किसी यौगिक से जुड़ा हुआ है जिसका नाम हमें याद रखने की आवश्यकता है, ठीक है। अब चलिए, जब नाम हम लोग को याद हो गया तब हम लोग अब रूल पे आते हैं कि आखिर पहला रूल क्या है, ठीक है। और पहले रूल से हम लोग उसका क्या-क्या, कैसे कैसे काम करते हैं, तो चलिए समझना स्टार्ट करते हैं कि एल्केन से संबंधित नामकरण में, एल्केन से संबंधित नामकरण में हम लोग उसका कैसे कैसे याद करते हैं या फिर क्या क्या है, क्या भाई, क्या है भाई पीसी जिसको प्रिंसिपल चैन बोल रहे हैं, क्या सब्स्टिट्यूएंट है, क्या अल्फ़ाबेट है, फेल हो जाएगा, ये सब क्या लिखवाएँ। तो चलिए हम इन चीज़ों पर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो आप शुरू में जो एरो देकर लिखे हुए हैं उसका मीनिंग सबका समझते हैं, क्योंकि अगर हम लोग समझ नहीं पाएंगे तो लिखने से कोई फ़ायदा होगा नहीं। तो चलिए हम लोग एक एक पॉइंट को सीखते हैं कि क्या हम लोग लिखे थे और उसका मीनिंग क्या होता है, उसको हम लोग कैसे अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों को सीखने के लिए हमें कुछ आवश्यकता होगी चीज़ों की। तो पहला जो हम लोग एरो देकर लिखे हुए हैं वो क्या लिखे हैं, सबसे पहले पीसी चुनना होगा, ठीक है। और पीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, प्रिंसिपल चैन, ठीक है। तो सबसे पहले पीसी चुनना है, इसका मतलब क्या हुआ कि प्रिंसिपल चैन चुनना है। अब ये प्रिंसिपल चैन का मतलब आपको अच्छे ढंग से समझना है, क्योंकि पूरा कार्बनिक रसायन में जहाँ जहाँ हम लोग IUPAC नाम पढ़ेंगे ना दोस्तों, वहाँ पे पीसी की आवश्यकता होगी, ठीक है। और पीसी का मतलब क्या है जरा समझिए। पीसी का मतलब प्रिंसिपल चैन है, और प्रिंसिपल चैन एक ऐसा चैन है, एक ऐसा चैन है जिसके दो ही छोर होते हैं। जैसे मान लिया कि ऐसे अगर सीधा हम लोग बना सकते हैं, ये ऐसा मान लिया जाए कि चैन है, तो इसका दो छोर है, एक शुरुआती का और एक लास्ट का, ठीक है। अच्छा, चैन का मतलब ऐसा नहीं समझना है दोस्तों कि सीधा ही चैन होता है। चैन का मतलब ऐसे भी हो सकता है। देखिए, अगर ये चैन हुआ तो इसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, शुरुआती क्या है, तो शुरुआती मान लिया कि इधर से होगा तो अंत इधर होगा, या शुरुआत इधर होगा तो अंत इधर होगा, समझ रहे हैं ना। यानी कि ऐसा चैन जिसके दो ही छोर होना चाहिए, एक शुरुआत और एक अंत, ठीक है। मेरा कहने का मतलब कि चैन सीधा भी हो सकता है, टेढ़ा भी हो सकता है, लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए कि उसका सिर्फ दो ही छोर होना चाहिए। जरा हम एक और फिगर बनाते हैं, जैसे मान लिया, क्या ऐसा चैन पॉसिबल है? ऐसा चैन पॉसिबल है? तो कभी नहीं, क्योंकि अगर ऐसे बनाएंगे तो इसका तीन तीन छोर हो जाएगा, एक छोर इधर, दो छोर और तीन छोर। यानी कि प्रिंसिपल चैन एक ऐसा चैन है जिसके दो ही अंत बिंदु होते हैं, एंड पॉइंट दो गो होते हैं। ऐसा नहीं है कि उसके तीन तीन, यानी कि एक छोर तो ये हो गया, दो छोर, और ऐसा नहीं होता है। अगर मान लिया ऐसा रहेगा, ठीक है, अगर ऐसा रहेगा तो क्या ये पीसी कहलाएगा? भाई एकदम नहीं पीसी कहलाएगा, क्योंकि इसका देख लीजिए छोर, एक छोर, दो छोर, तीन छोर, चार छोर और पांच छोर, यानी कि इसके पांच एंड पॉइंट है। तो आप समझिए कि प्रिंसिपल चैन एक ऐसा चैन है जिसका दो ही गो लास्ट पॉइंट होता है, ठीक है, चाहे वो सीधा हो चाहे वो टेढ़ा ही क्यों ना हो, ठीक है। एक मतलब तो समझ गए। अच्छा, अब इसका एक और मतलब है, ऐसा चैन जिसमें सबसे ज़्यादा कार्बन होना चाहिए, सबसे ज़्यादा कार्बन होना चाहिए, यानी कि पीसी प्रिंसिपल चैन उसको बोलते हैं जिसका दो लास्ट पॉइंट हो, दो गो लास्ट पॉइंट हो और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन रहे, ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन रहे, तब हम उसको क्या बोल सकते हैं, प्रिंसिपल चैन बोल सकते हैं, ठीक है। यानी आपको कैसे भी बनाना है, लेकिन ध्यान रहे ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन उस चैन में होना चाहिए, तभी वो प्रिंसिपल चैन कहलाएगा। अब ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन का संख्या का मतलब ये हुआ कि अगर मान लिया कि एक कार्बन में चार संख्या है और एक कार्बन में पीसी है, मतलब ये भी सीधा ही है और पांच कार्बन है, तो दोनों में किसको लेंगे, तो पांच वालों को लेंगे। यानी कि अगर पीसी डिसाइड कब होता है? जिसका दो छोर हो, ऐसा चैन जिसका दो छोर हो। चैन का मतलब नहीं समझते हैं, कोई भी चैन अगर पहनते हैं तो वो तो गोल रूप में रहता है और हम लोग मुंडी से ऊपर डाल लेते हैं, वो चैन नहीं, उसको एक जगह तोड़ देना है और फिर चैन कैसा दिखेगा, ऐसे ऐसे करके भी दिखेगा, क्योंकि वो लचीला होता है ना। हाँ, तो चैन का मतलब होता है दो एंड पॉइंट। कैसा आपको कैस कभी ऐसा चैन दिखा है, ऐसे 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 और बीच में फिर ऐसा ऐसा लटका हुआ, ऐसा चैन तो नहीं दिखा। चैन का मतलब एक कड़ी से जुड़ा हुआ होना, बस लास्ट तक। तो इसीलिए बोले कि चैन के लिए हमेशा कितना होना चाहिए, दो चीज़ होना चाहिए। अब चलिए हम दिखाते हैं कि अगर कुछ क्वेश्चंस लिखते हैं और उसमें हम पीसी चुनने के लिए सिखाते हैं कि कोई भी क्वेश्चन में पीसी कैसे चुना जाता है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस है आपके सामने और आपको जो है इनको नोट करना चाहिए कॉपी में, क्योंकि यही वो क्वेश्चन है जिसमें हम लोग सब चीज़ सीखेंगे कि IUPAC नाम कैसे लिखा जाता है। तो सवाल क्या रहेगा कि आप इन क्वेश्चंस को IUPAC नाम लिखिए। क्या लिखिए? IUPAC नाम लिखिए। टोटल हम क्वेश्चन यहाँ पे लिखकर आपको बता रहे हैं, आप इन चीज़ों को ज़रूर कॉपी में नोट कीजिएगा। आप हेडिंग डालिएगा क्वेश्चन के रूप में कि IUPAC नाम लिखें। क्या करें? IUPAC नाम लिखें। अब IUPAC नाम लिखने से पहले आपको पहला रूल से गुजरना होगा। पहला रूल क्या बोल रहा है? पहला पहला रूल ये बोल रहा है कि आपको जो है पीसी चुनना पड़ेगा। और पीसी का मतलब अभी समझें कि सबसे ज़्यादा से ज़्यादा भी कार्बन होना चाहिए, ठीक है, और उसमें जो छोर होना चाहिए वो दो ठो होने चाहिए, ठीक है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन क्या था? पहला क्वेश्चन सी एच थ्री आई है, तो इसमें तो कार्बन कितना है? एक, तो एक कार्बन को चैन ले लिया, ये हो गया चैन दिखा रहा है, जो घेरे हुए हैं वो एक चैन को बतलाता है, जिसे हम लोग पीसी बोलते हैं, प्रिंसिपल चैन बोलते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, तो ये चूंकि कार्बन नहीं है, ये क्लोरीन है, इसलिए Cl लिखा हुआ है। इसमें कितना कार्बन टोटल? दो कार्बन। तो दोनों हम क्या जानते हैं कि जितना कार्बन रहेगा हमको कोशिश ये करना है कि सभी कार्बन चैन में आ जाए, ठीक है। तो यहाँ कितने कार्बन हैं? दो, तो दोनों को एक चैन के रूप में लिख लिया गया है इस तरीके से, ये एक चैन का रूप बना लिया है, इसको हम लोग पीसी कहते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये मेरा टोटल क्वेश्चन था, इसमें हम कार्बन का जोड़े तो एक कार्बन, दो कार्बन और तीन कार्बन, तो हम तीनों कार्बन को चैन में ले सकते हैं, क्योंकि चैन ये बोलता है, पीसी ये बोलता है कि ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन होना चाहिए और उसका दो छोर बनना चाहिए। तो बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे, पा रहे हैं कि दो छोर भी है और तीनों का तीनों टोटल का टोटल यहाँ पे पीसी में आ जा रहा है। तो ऐसा हम लोग पीसी बनाएंगे। अगले तरफ के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, तो यहाँ चारों कार्बन को लेकर पीसी बना देंगे। पीसी का मतलब ये हुआ कि दिया गया क्वेश्चन में जितना कार्बन हो, हमको कोशिश ये करना है कि सभी का सभी कार्बन किस में आ जाए, पीसी में आ जाए। अब मान लिया कि किसी किसी में केस में नहीं आता है तो उसके पीछे कारण है, हम लोग अभी सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे चौथा सवाल में ऐसे पीसी चुनेंगे। पांचवा भी आपको देख पा रहे होंगे बहुत सिंपल है, क्योंकि पांचवा सवाल में कितने कार्बन, एक दो तीन, और तीनों को लेकर हम लोग पीसी चुन लिए हैं ऐसे कुछ, ठीक है। अब छठा सवाल ये कुछ इस तरीके का, देखिए अब छठा सवाल को हम लोग यहाँ पे आपको लिख कर बताते हैं। छठा सवाल क्या बोल रहा है, छठा सवाल क्या है, C H three, C H two, C H two, फिर सी एच थ्री और यहाँ पे है बी आर, ठीक है। अब जरा इसमें क्वेश्चन में देखिए तो कितना टोटल, जरा इसको अच्छा से लिख देते हैं, बहुत सारा को पता नहीं ले चलेगा कि क्या है। चलिए तो ये हम आपका क्वेश्चन है, कितना नंबर, छठा नंबर। अब इसमें आप देखिए तो टोटल कार्बन कितना है। देखिए आप पहले जो है ना गलती करना सीखिए, क्योंकि आप गलती कर लीजिएगा तो आप बाद में इन्हीं चीज़ों से कुछ सीखिएगा। आप देख पा रहे होंगे कि इस यौगिक में टोटल कार्बन कितना है, एक दो तीन चार। तो आप ये बोलिएगा कि सर आप तो बताए थे कि जितना दिया गया क्वेश्चन में है आपको कोशिश करना है कि सबका सब एक चैन में आ जाए, तो हम सबको एक चैन में ले लेते हैं, तो इसको भी चैन में शामिल करेंगे तो ऐसा चैन बनेगा, कार्बन का ऐसा चैन बनेगा। आप बताइए कि क्या कार्बन का ऐसा चैन पॉसिबल है कि इसका एक छोर, दो छोर और तीन छोर बन जाए? कभी नहीं। हम लोग सीखे कि कार्बन का ऐसा चैन होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन, कि उसमें दो ही छोर होना चाहिए कार्बन के चैन में, तभी वो पीसी कहलाएगा। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे सवाल में भले चार गो कार्बन था, लेकिन चारों कार्बन से पीसी बनना संभव नहीं है। तो जब चारों कार्बन से पीसी बनना संभव नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, अब चार कार्बन पे पीसी नहीं बनेगा तो अब हम लोग उससे एक कम करके देखते हैं कि क्या भाई तीन गो को लेने से पीसी बन सकता है। तो छठा सवाल फिर लिखते हैं, C H three C H two C H two C H three B R, ठीक है। तो अब चार गो पे तो पीसी तैयार नहीं हो सकता है क्योंकि ऐसा शेप बनेगा और ऐसा शेप वाला कभी भी पीसी अमान्य होता है, मान्य नहीं होता है। तो अब हमें पीसी चुनने का जो तरीका होना चाहिए, अब तीन पर सोचना चाहिए क्योंकि चार पर तो नहीं हुआ। यानी कि ये हम बताना चाह रहे हैं कि सवाल में दिया गया जो टोटल कार्बन है ना, तो आप पहले ये कोशिश कीजिए कि सबका सब पीसी बन जाए, लेकिन सब अगर पीसी नहीं बनेगा तो आपको एक कम करना है। अब आपको तीन पर सोचना है, अगर तीन पर भी नहीं बनेगा तो आपको दो पर सोचना है। समझ पे आ रहा होगा। अब तीन कार्बन को क्या लेने से पॉसिबल है, तो आप देख पा रहे होंगे कि जी सर तीन कार्बन को लेने से पीसी बन जा रहा है, क्योंकि चार पर तो सेटिस्फाइड नहीं था। अब तीन कार्बन को ले रहे हैं तो देखिए दो गो छोर बन रहा है और चार गो पर वैल्यू नहीं था तो हम अब तीन गो पर वैल्यू है। तो आप इस तरीके से भी पीसी चुनेंगे तो आपका करेक्ट होगा, राइट। अगर इस सवाल को अच्छे से देखिए तो C H three B R ऐसे है, तो हम अभी तीन कार्बन का चयन ऐसे भी बना सकते हैं और प्यारे साथियों हम लोग इसका चयन ऐसे भी बना सकते हैं। देख पा रहे होंगे, अच्छे से देख लीजिए, क्योंकि हम क्या बोले, इसका दो छोर होना चाहिए, एक छोर ये हो गया, एक छोर ये हो गया, तो ए भी पीसी सही होगा, ए भी पीसी सही होगा। तो आपको जैसी इच्छा है आप पीसी चुनिए। आप हमेशा रटिए नहीं कि सर पीसी हमेशा सीधा ही होता है, कभी नहीं। हमको पीसी का मतलब ये समझना चाहिए कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन हो और उसका दो छोर हो। ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन को रखिए, अगर वो पीसी नहीं बनता है तो उससे एक कम कीजिए, एक कम करने के बाद भी अगर किसी तरह पीसी नहीं बनता है। अब एक कम करने का मतलब यह है कि आप इस कार्बन को छोड़ सकते हैं या फिर इस कार्बन को छोड़ सकते हैं या फिर किसी एक और कार्बन को। अब रहता कि सर हमको तीन गो के पीसी बनाना था तो हम लोग और किसी तरह से पीसी बना सकते हैं, तो जी जी बिल्कुल C H three C H two C H two B R C H three, ऐसे ही सवाल था ना। तो हमको तीन वो कार्बन के पीसी बनाना है तब तो हम सर ऐसे भी बना सकते हैं। तो हम बोले कि जी बिल्कुल आपका बिल्कुल सही सोच है, ऐसे भी बना सकते हैं। अरे भाई चार गो पर अप्लाई नहीं हुआ तो तीन गो पर सोचना है, तो हम कोई एगो कार्बन के छोड़ेंगे तब है ना। तो अब कोई एगो कार्बन को छोड़ दीजिए। अब अब आप ये बोलिएगा कि सर हम बीचे वाला छोड़ देते हैं, तो बीचे वाला अगर छोड़िएगा तो कभी एक चैन में कैसे आएगा कार्बन, तो आपको बीच वाला तो लेना ही पड़ेगा। तो आप किनारे वाला कोई एक को छोड़कर ट्राई कीजिए कि पीसी बनता है कि नहीं बनता है। समझ पा रहे हैं अच्छे से?
चलिए, तो इतने तरीके से हम लोग किसमें पीसी करेंगे, किसको पीसी नहीं करते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे छठा सवाल में हम तीन कार्बन को लेकर पीसी चुने हुए हैं। हालाँकि सवाल में कितने कार्बन थे? चार कार्बन थे, लेकिन चार कार्बन पे पीसी मेरा नहीं बन रहा था, तीन छोर हो रहा था। ठीक है, चलिए आइए आगे आते हैं। यहाँ पे तो एक दो तीन चार कार्बन है और चारों कार्बन को देख पा रहे होंगे सिंपल वे में ये तो पीसी में आ ही जाएगा। चलिए तो सात सवाल क्वेश्चन हम लोग किए। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। अब क्वेश्चन नंबर आठ ये बोल रहे हैं C H three C H C H C H three B R C L. ये देखिए कार्बन इसको नहीं समझना है, ये क्लोरीन है सी एल। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इसमें तो कार्बन की संख्या कितना हुआ, एक दो तीन चार। तो ये चारों कार्बन तो बिल्कुल पीसी में है, इसको तो सीधा चैन चुन देंगे क्योंकि चार कार्बन है और चारों कार्बन पीसी भी बन जा रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हम लोग आइए नौवां क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्यारे स्टूडेंट्स, आपको इन सारी क्वेश्चंस को नोट करने चाहिए और फिर आपको पीसी खुद से ट्राई करने चाहिए चुनने चुनने के लिए। फिलहाल हम तो कुछ बता दे रहे हैं क्योंकि अभी फर्स्ट टाइम है ना, तो आपको सीखना चाहिए, इसलिए हम आपको हर एक क्वेश्चंस को पीसी चुनकर बता दिए हैं। खैर आठवां क्वेश्चन क्लियर हुआ। नौवां क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन भी देख पा रहे होंगे टोटल कार्बन कितना है। नौवां क्वेश्चन में जरा देखिए तो एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब छः और एक ये वाला कार्बन कितना हुआ टोटल कार्बन, सात। तो नौवां क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, ये सात कार्बन है, सात कार्बन का चयन है, तो अब सातों कार्बन को यहाँ से अगर लेते हैं आप तो क्या वो पीसी बनता? पीसी नहीं बनता, इसलिए अब हमको सात के बजाय छः पर सोचना चाहिए। तो छः पर सोचना चाहिए तो हम किसी एक को, जैसे कि बहुत अच्छा सवाल है, आपको इसको समझना चाहिए। नौवां क्वेश्चन को हम यहाँ लिखते हैं अच्छे से, C H three C H two C H C H two C H C H three B R और यहाँ पे सी एच थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे आप ये बोलिएगा, शुरू शुरू सोचिए कि अगर आपको पीसी का मतलब समझ में नहीं आ रहा होगा तो यहाँ पे कार्बन गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब आप ये कोशिश करते कि सातों कार्बन का पीसी बन जाता तो हमें सब कुछ फायदा हो जाता, लेकिन सातों कार्बन को आप चैन में तो रखें, ठीक है, कार्बन का चैन तो बनाएँ, लेकिन ये ऐसा कार्बन का चैन पीसी कहलाता है नहीं, क्योंकि इसके तीन छोर हो जाते हैं। इसके कितने छोर हो जा रहे हैं? तीन छोर, इसलिए हम लोग ऐसा चैन नहीं बनाएँगे। अब रहा बात कि सर सात पर तो हो नहीं रहा है पीसी, इसलिए अब हम लोग कितना पे करेंगे, छः पे करेंगे। तो आप ऐसा सोचे कि C H three C H two C H C H C H two C H C H three B R C H three, ठीक है। अब रहा बात कि सर तब तो आप सात पर नहीं पीसी बनाए तो अब हमको छः पर सोचना चाहिए। हम बोले बहुत सही जवाब, आप छः पे सोचिए। तू लड़का कैसे सोच लिया कि सर देखिए हम एक कार्बन को छोड़ दे रहे हैं ना तो छः कार्बन का भी चैन नहीं बन रहा है, वो ऐसे दिखा दिया, ऐसे ऐसे करके दिखा दिया, ठीक है। तो हम उसको समझाए कि भाई छः कार्बन का भी तुम बनाया तो ज़रूर है, अब वो बोल रहा है कि सर छः गो पे नहीं हो रहा है, तब हम पाँच पे सोचेंगे, तो हम बोलेंगे कि ऐसा नहीं है। आप इस कार्बन को तो छोड़े ना, आपको नज़र दौड़ाना पड़ेगा कि किस कार्बन को हटाएँगे तो छः कार्बन का बन सकता है। आप आंख बंद करके आप ऐसा काम कीजिएगा तो गलती हो जाएगा। देखिए हम ये बोलना चाह रहे हैं कि आपका सात कार्बन पे तो नहीं चैन बन रहा, ये तो पक्की बात है। अब आपको कितना पे चाहिए, छः पे सोचना चाहिए। तो वो लड़का क्या किया, इधर वाले कार्बन को छोड़ दिया, तो ऐसा चैन लिया जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसका अभी भी तीन छोर हो रहा है, एक दो तीन। तो आपको जो है छः पे बनाने के लिए कुछ और सोचना पड़ेगा कि किस कार्बन को हटाया जाए कि हम लोग छः का छः कार्बन बना सकते हैं, ठीक है। यानी कि किसी भी कार्बन को हटा सकते हैं आप, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कब, जब सात का नहीं बनेगा तब। तो आप एक कार्बन को हटाना है तो आप इसको क्यों हटा रहे हैं, ऐसा चीज़ को हटाइए कि छः का हम हम बना सके। आपको कोशिश करना है छः का बनाने के लिए, ये नहीं कि एक बार ख़त्म कर दिए तो अब तो छः का नहीं बन रहा है। भाई तुम ऐसे देख भी तो सकते हो, इसको हम नहीं लेंगे तो इसको नहीं लेंगे तो छः का छः नहीं बनेगा, इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे, इसको चैन में शामिल नहीं करेंगे। इसीलिए डियर स्टूडेंट्स आप नवा सवाल में देख पा रहे होंगे कि हम लोग छः कार्बन का चैन बनाए हैं, जबकि टोटल यौगिक में सात कार्बन का चैन है। उसी तरीके से अगला क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात क्वेश्चन है, इसमें जो है इसमें भी सात कार्बन का चयन है। अब इसमें सात कार्बन का चयन है तो यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे सीधा भी बना सकते हैं या फिर इसको हम लोग यहाँ से कट आउट करके ऐसे भी बना सकते हैं, क्योंकि सात कार्बन तो बनेगा नहीं तो छः ही कार्बन का बनेगा। तो आप हमेशा पीसी का मतलब ये समझिए कि हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन चाहिए। आप कोशिश कीजिए कि सब कार्बन आ जाए, लेकिन नहीं आएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप एक कम कीजिए, किसी एक कार्बन को हटाइए, अब देखिए कि पीसी बन रहा है कि नहीं। आपको उसी कार्बन को सोचना पड़ेगा जिसमें हम लोग आ, बोल सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा पीसी बन सकता है। आगे बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन। देखिए ग्यारह नंबर में कितना कार्बन है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, और यहाँ पे दो कार्बन है, तो टोटल आठ कार्बन हुआ। तो आप तो देख ही पा रहे होंगे कि अगर हम लोग इसको ऐसे करके पीसी लेते हैं तो नहीं बनेगा, क्योंकि तीन तीन छोर बन जाएगा, इसीलिए एक को हम लोग छोड़े हैं और सीधा पीसी बनाए हैं। उसी तरीके से स्टूडेंट्स पीसी का मतलब आप समझ गए होंगे, तो आप ये कीजिए बारह नंबर और तेरह नंबर सवाल को अच्छे से नोट कर लीजिए। ये बारह नंबर क्वेश्चन है, देख पा रहे होंगे, एटी है, अनस्टेटाइन है यहाँ पे, ये क्लोरीन है, कार्बन नहीं समझना है, ये आयोडीन है। ऐसे ही आप अगला क्वेश्चंस को यानी कि बारह और तेरह क्वेश्चंस को आप खुद से इसका पीसी बनाइए। अगर आप पीसी बनाने में सक्षम नहीं हैं तो हम खुद इनका पीसी हम लोग बताएंगे अगले क्लास में। फिलहाल आपको दो वर्क्स दिए हैं जिसमें आपको इसी तरीके से पीसी चुनना है, प्रिंसिपल चैन चुनना है कार्बन का, जो सबसे ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन होने चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों को पीसी चुनकर पीसी बनाकर आप हमें ज़रूर ग्रुप में सेंड कीजिए। तब तक आज क्लास को यहीं तक एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, आगे के रूल्स नियम को सीखेंगे। आज हम लोग सबसे इम्पोर्टेंट पीसी चुनने के लिए सीख लिया है कि किसी भी कार्बनिक में एल्केन से संबंधित नामकरण में पीसी कैसे चुना जाता है, और भी सेकेंड थर्ड रूल्स हैं उनको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो अगले क्लास में, तब तक धन्यवाद।